हेलो दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पर एक बार फिर DataFlair Python के इस फ्री कोर्स में, जहाँ पर आज हम डिस्कस करने वाले हैं Bubble Sort की टेक्निक के बारे में। What is bubble sort, bubble sort क्या है, किस तरीके से Bubble Sort की टेक्निक को हम यूज करेंगे। और यहाँ पर एक क्वेश्चन ये आता है, सर जब Python में ऑलरेडी आपने NumPy में सॉर्ट मेथड पढ़ा दी है, then why we should go for this bubble sort technique. तो यहाँ पर आप समझिए कि एज अ बिगिनर यदि आप हर चीज को फंक्शन के थ्रू यूज करोगे तो फिर लॉजिक कैसे इंप्रूव करेंगे हम। तो इसीलिए इंटरव्यू में कई बार bubble sort, selection sort, insertion sort, इसके पहले हमने <clears throat> बाइनरी सर्च पढ़ा था, तो ये प्रोग्राम्स अक्सर पूछे जाते हैं एज अ बिगिनर, है ना। After two year no one can ask you, फिर आपसे प्रोजेक्ट पे बात होगी। दो साल अगर आपने Python में काम कर लिया है तो फिर आपसे प्रोजेक्ट पे बात होगी, राइट। लेकिन एज अ बिगिनर आपको हर एक ऑप्शन को कवर करना पड़ेगा और जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स हैं हम सारे कवर करेंगे और उन्हीं में से एक है Bubble Sort का प्रोग्राम। कई बार डिफरेंस पूछा जाता है, what is the difference between linear sort and bubble sort, why this technique is called a bubble sort technique. तो सारी बातें करते हैं। चलिए Bubble Sort के कॉन्सेप्ट को समझते हैं, फिर इसके प्रोग्राम को समझते हैं, ठीक है। तो Bubble Sort एग्जैक्टली क्या है? It is a sorting technique जिसके थ्रू हम अपने किसी भी कलेक्शन को सॉर्ट कर सकते हैं। अब किसी भी कलेक्शन को मतलब इसमें अरे भी आ गया, इसमें आपका लिस्ट भी आ गया, इसमें आपका टपल भी आ गया, सब आ गया, ठीक है। तो अगर Bubble Sort की टेक्निक हमें अप्लाई करना है तो पहले ये बात करते हैं Bubble Sort किस तरीके से सॉर्टिंग को अप्लाई करता है। तो सपोज करिए अगर ये मेरा कलेक्शन है, suppose this is my collection, है ना, ये मेरा एक अरे है, हम अरे पे बात करेंगे। And this array consist suppose an element thirteen, seven, fifteen, okay, then nine, and then suppose, uh, any element like four, ठीक है, ये मेरे एलिमेंट है। अब इस एलिमेंट की मुझे सॉर्टिंग करना है असेंडिंग ऑर्डर में। तो ये जो Bubble Sort टेक्निक है ना, इस Bubble Sort टेक्निक को एडजेंसी सॉर्ट भी कहा जाता है। It is also called adjacency sort. Zero one two three four element हम कोई भी ले सकते हैं, डोंट वरी। तो यहां पर इस टेक्निक पे हम क्या करते हैं, actually we are comparing the element of array with it adjacency element. हम अरे के एलिमेंट को कंपेयर करते हैं इसके एडजेंसी एलिमेंट के साथ। तो अब पहला क्वेश्चन आता है, सर एडजेंसी एलिमेंट क्या होता है? एडजेंसी मतलब पास वाला, ये इसके पास का एलिमेंट है, ये इसके पास का एलिमेंट है, ये इसके पास का एलिमेंट है। तो we are comparing this element, हम कंपेयर करते हैं। और जब ये सॉर्टिंग टेक्निक पहली बार पूरा कंपैरिजन एग्जीक्यूट कर देगी तो सबसे लार्जेस्ट एलिमेंट सबसे लास्ट में सेट हो जाएगा।
फिर हमें उस पोजीशन के एलिमेंट को नहीं देखना है, ठीक है। जैसे आप देखो, अभी प्रोग्राम पे दिमाग मत लगाना बेटा, पहले कॉन्सेप्ट समझ लो, प्रोग्राम तो फिर हम लिख ही देंगे। एक बार अगर एल्गोरिथम समझ में आ गया तो प्रोग्राम क्या बचा है, फिर कोड ही तो लिखना है केवल पाइथन में, ठीक है। तो देखो क्या किया हमने, एडजेंसी मतलब थर्टीन का एडजेंसी सेवन है, फिर सेवन का एडजेंसी फिफ्टीन है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, we compare this thirteen with seven. जब मैंने थर्टीन को सेवन से कंपेयर किया, सो मुझे ये पता चला बॉस ये एलिमेंट इससे ग्रेटर है। कंपेयर करना मतलब करना क्या है, तो आपको पता चला thirteen is greater than seven. तो यदि हमें यह पता चला ये एलिमेंट इससे ग्रेटर है, तो we just swap this element, हम इन एलिमेंट की स्वैपिंग कर देंगे, ठीक है। तो स्वैपिंग किया तो यहां पर कौन आ गया, मतलब मेरा जो नया अरे बना वो कुछ इस तरीके से बना, ठीक। यहां पर आ गया सेवन, यहां पर आ गया thirteen, and then remaining elements are as it is five nine four, ठीक है, zero one two three four. तो क्या किया हमने, थर्टीन को सेवन से कंपेयर किया, then again I will compare this thirteen with fifteen. अब मैं इसको इससे कंपेयर करूंगा, मतलब जीरोथ एलिमेंट को फर्स्ट से, फिर फर्स्ट एलिमेंट को सेकंड से। अब जब कंपेयर किया तो हमें पता चला ये एलिमेंट इससे ग्रेटर नहीं है, नहीं है तो हम कोई स्वैपिंग नहीं करेंगे, कोई स्वैपिंग। अब इसको इससे कंपेयर किया था, स्वैपिंग हुई, इसको इससे कंपेयर किया, स्वैपिंग नहीं हुई क्योंकि ये एलिमेंट इससे ग्रेटर नहीं है। तो फिर किसको किससे कंपेयर करेंगे, फिफ्टीन को नाइन के साथ। अब जब फिफ्टीन को नाइन से कंपेयर किया, so I will find that fifteen is greater than nine. अब जब फिफ्टीन नाइन से ग्रेटर मिला तो फिर इन दो एलिमेंट की स्वैपिंग होगी, फिफ्टीन और नाइन की, तो स्वैपिंग होगी। तो एक बार इसको अच्छे से समझ लेते हैं, फिर तो हम सेम अरे पे ही लिख देंगे। तो यहाँ था सेवन, यहाँ थर्टीन, ये जब स्वैपिंग हुई ये इधर जाएगा, ये इधर आएगा। ओके, स्वैपिंग का मतलब this is nine, this is fifteen. अब ये फोर, फोर सॉरी, अब क्या हुआ, फिफ्टीन नाइन से कंपेयर हो गया, अब कंपेयर होगा फिफ्टीन फोर के साथ। तो जब फिफ्टीन फोर से कंपेयर हुआ तो फिर फिफ्टीन फोर से ग्रेटर है। अब जब फिफ्टीन फोर से ग्रेटर है तो आप देखो सेवन थर्टीन नाइन, ये स्वैपिंग हुई, फोर यहां फिफ्टीन यहां। अब जब ये पूरी स्वैपिंग एक बार कंप्लीट हो गई, पूरा कंपैरिजन एक बार कंप्लीट हो गया, तो what do you find, क्या मिला हमें, सबसे लार्जेस्ट एलिमेंट अपनी पोजीशन पे सेट हो गया। This is called bubble sort technique, कि in this technique the largest element first set its position. होता है ना बबल, मतलब आप देखो इसको Bubble Sort क्यों बोला जाता है, जितना बड़ा बबल होगा वो उतनी जल्दी फूटता है, है ना। तो बबल मतलब it is called bubble sort क्योंकि ये बबल जैसा है, it is like a bubble. Largest bubble पहले आएगा, फिर उससे छोटा बबल, फिर उससे छोटा बबल। तो ये बबल मतलब ये एलिमेंट अपनी पोजीशन पर आ गया। अब मुझे बचे हुए एलिमेंट को कंपेयर करना है। तो अगर मुझे बचे हुए एलिमेंट, पहली बार कॉन्सेप्ट समझ में आया क्या किया हमने, अब बचे हुए एलिमेंट को कंपेयर करना है, सो अब इसको मुझे ड्रॉप करना है। तो अब देखो आप फिर से एक बार, मतलब अब इस एलिमेंट को लेके बात करते हैं, मतलब मैं फिर से अरे बनाता हूं, से this one, क्योंकि मेरा ये मानना है एक बार आपको किसी भी प्रोग्राम का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो फिर कुछ नहीं बचा। से कहो अब ये आपका अरे है and the elements are seven, thirteen, nine, four और फिफ्टीन। तो फिफ्टीन तो अपनी पोजीशन पे सेट हो चुका है, तो इसको तो छोड़ देंगे। अब अब बचा केवल ये। फिर हम कंपेयर करेंगे सेम प्रोसेस, इसको इससे कंपेयर किया, जब कंपेयर किया तो फिर पता चला कि बॉस सेवन थर्टीन से ग्रेटर नहीं है, चलो seven is not greater than thirteen, तो कोई स्वैपिंग नहीं होगी, सेवन एज it is आ गया। थर्टीन को नाइन से कंपेयर किया, जब थर्टीन को नाइन से कंपेयर किया तो thirteen greater than nine, swapping हुई, तो नाइन यहाँ पे, थर्टीन यहाँ पे, ठीक है। फिर थर्टीन को फोर से कंपेयर करेंगे, अरे चलो अभी यहाँ स्वैपिंग कर देते हैं, ये नाइन ये थर्टीन, फिर थर्टीन को फोर से कंपेयर किया, थर्टीन फोर से ग्रेटर है, यस, तो यहाँ पर आ गया फोर, यहाँ पर आ गया थर्टीन। चलो एक ही साथ देख लो, <clears throat> मतलब मैं अलग से अरे नहीं बनाता हूँ, एक बार देख लिया ना। तो देखो अब क्या हुआ सेकंड प्रोसेस में, सेकंड स्मॉलेस्ट एलिमेंट अपनी पोजीशन पर आ गया। अब बचे तीन, तो फिर तीन के लिए वही प्रोसेस, फिर तीन एलिमेंट पे वही प्रोसेस अप्लाई करेंगे, राइट। तो जब ये तीन एलिमेंट पे आप सेम प्रोसेस अप्लाई करोगे तो seven greater than nine false, nine greater than four yes, तो नाइन फोर यहां, नाइन यहां। समझ में आई बात? तो क्या कर रहे हैं, सबसे लार्जेस्ट, फिर उससे लार्जेस्ट, फिर उससे लार्जेस्ट, अगले कंपैरिजन में फोर यहां आ जाएगा, सेवन यहां आ जाएगा। तो आपका जो फाइनल अरे होगा it is look like this, ये फोर, ये सेवन, ये नाइन, ये थर्टीन और ये fifteen. This is how we compare the element in bubble sort. और एट the end हमें जो सॉर्टेड अरे मिलेगा वो इस टाइप का होगा। तो कॉन्सेप्ट आपके समझ में आया कि how bubble technique is work, how bubble sort technique is work basically. आप कॉन्सेप्ट समझो, प्रोग्राम समझो और प्रैक्टिकल समझो, फिर बचा क्या है, और सीधे जाके इंटरव्यू में बोल दो, सबसे बढ़िया बेस्ट। ठीक, तो अब इस टेक्निक को लेके अब हम लिखते हैं पाइथन में इसका कोड कि how we sort this array. कि अगर आपके पास एक अरे है और अगर आपको Bubble Sort के थ्रू उस अरे की सॉर्टिंग करना है तो पाइथन में हम इसका कोड किस तरीके से लिखेंगे, चलिए बात करते हैं। अब इसके लिए <clears throat> सबसे पहले मुझे एक अरे चाहिए, तो हमने इंपोर्ट कर लिया किसको, अरे एज ए आर, ये अपना ए आर ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया हमने अरे का, राइट। अब हम बनाते हैं अपना अरे। तो एक सबसे पहले अरे को खाली रखा, तो क्या लिखा हमने, पहले लिमिट ले लेते हैं एन इक्वल टू, चलो पहले अरे डिक्लेयर कर लेते हैं, my array is equal to A R dot array.
टाइप कोड आई और अरे को रखा हमने ब्लैंक। अब इस अरे में मुझे n number of element enter करना है, तो what we write here, n equal to int input enter limit. ये सबसे पहले लिमिट ले ली हमने, कितने नंबर ऑफ एलिमेंट आपको एंटर करना है, वो हमारे पास किसमें आ गए, एन में। ठीक है, अब इत, इस एन में जो आपके पास एलिमेंट आए, इतने नंबर ऑफ एलिमेंट हमें यूजर से लेना है, तो here we write print enter elements in array. ठीक है, अब इतने नंबर ऑफ एलिमेंट हमें यूजर से रीड करना है। ठीक, तो for I in range of N, और ये हमने एलिमेंट एंटर कर लिए। क्या लिखा, x equal to int input, ठीक है, and my array, my array dot append x. तो ये तो हो गया आपका array ready with the n number of element, है ना, क्योंकि अरे अरे की सॉर्टिंग करना है तो पहले अरे तो बनाना पड़ेगा ना बच्चे। तो आपने अरे की लिमिट ली, लिमिट लेके आपने एलिमेंट एंटर कर लिए। अब जो एलिमेंट आपके पास अरे में है, अब यूजिंग Bubble Sort उसकी सॉर्टिंग करना है। तो जो टेक्निक हमने पढ़ी है, देखो अब उस टेक्निक का कोड हम कैसे लिखेंगे। तो यहाँ पर हम दो लूप अप्लाई करेंगे, for I in range of N, ये मेरा पहला लूप, ठीक है, और सेकेंड लूप हम इसी में नेस्टेड लूप लगाएँगे फॉर जे इन। अब इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना, range of n minus I minus one, ये जो सेकेंड लूप अपना चलेगा ना, ये n minus I minus one तक चलेगा। क्यों चलेगा? क्योंकि याद है मैंने आपको क्या बोला था, जब लास्ट वाला एलिमेंट अपनी पोजीशन सेट कर लेगा तो बचे हुए के लूप चलाना है, फिर सेकंड वाला कर लेगा, फिफ्थ वाले ने किया तो लूप चार बार चलना चाहिए, फोर्थ वाले ने किया तो तीन बार चलना चाहिए, थर्ड ने कर लिया दो बार, एक बार। और नेस्टिंग का कॉन्सेप्ट अगर आपको याद हो, जब मैंने लूप पढ़ाए थे और नेस्टेड लूप पढ़ाया था, और अगर याद नहीं है तो नेस्टेड लूप का लेक्चर एक बार देख लो। नेस्टेड लूप में हमने पढ़ा था आउटर लूप की एक वैल्यू के लिए इनर लूप पूरा एग्जीक्यूशन करता है। तो आई की वैल्यू जो भी जब मान लो फाइव होगी तो इनर लूप पूरा चलेगा, ओके। और यहाँ क्या करना है, और आप एक चीज समझना, इस लूप में ये जो आउटर लूप है ना, इसका काम केवल एन तक चलना है, इसका प्रोग्राम के लॉजिक से कोई कंसर्न नहीं है, जो करेगा वो आपका इनर लूप करेगा। यहाँ पर कैसे देखो आप, हमने यहाँ क्या चेक किया इनर लूप में, यदि अरे मतलब जो भी आप अरे है, इसका नाम मैं थोड़ा छोटा कर देता हूं, ओके चलो एम आर रहने देते माई अरे ही, नहीं तो कई जगह चेंज करना पड़ेगा, रहने देते माई अरे। वो इसलिए मैं चाह रहा था यहाँ पर अपन माई अरे, यदि माई अरे ऑफ जे, हमने फॉर लूप में क्या लिखा, यदि my array of J greater than है my array of J plus one से, ठीक है, ये मैंने फॉर लूप लिखा है। अगर माई अरे ऑफ जे की value my array of J plus one से ग्रेटर है, माई अरे ऑफ जे अगर my array of J plus one से ग्रेटर है तो यहाँ पर हम स्वैपिंग लॉजिक यूज कर लेंगे। तो स्वैपिंग के लिए हमने एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लिया, temp equal to my array of J, ठीक है, my array of J is equal to my array of J plus one और my array of J plus one equal to my array of J plus one equals to temp. ये है आपका लॉजिक। और इसके बाद आप पूरा लूप कंप्लीट करके, दोनों फॉर लूप कंप्लीट करके यदि प्रिंट करोगे किसको, माई अरे को, so that you will get sorted array. इसके बाद आपको अपना सॉर्टेड अरे मिल जाएगा, लेकिन after both the for loop. अब जरा इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो सपोज करो मैंने एक एन नंबर ऑफ एलिमेंट, मैंने पाँच एलिमेंट लिए हैं। सपोज ये मेरा पाँच का अरे है, this is the five element. Suppose element है थर्टीन, फाइव, सेवन, फिफ्टीन और नाइन। सपोज ये आपके एलिमेंट्स हैं जिसके आपको सॉर्टिंग करना है, zero, one, two, three, four, okay. अब ध्यान से जरा इसके एग्जीक्यूशन को समझना। आई की इनिशियल वैल्यू क्या है, जीरो। जीरो से लूप शुरू हुआ तो अपना आई जो है वो इनिशियली किस, किस वैल्यू पर है, जीरो पर, ठीक है। ये आई मेरा जीरो से स्टार्ट हुआ, आई आपका अभी जीरो पर है, ध्यान देना, ठीक। ये यहां से सॉरी, जे भी जीरो से शुरू होगा। अरे रेंज एन का मतलब है जीरो से लेके एन, जे भी जीरो से शुरू हुआ, लेकिन इसको चलना है N minus I minus one तक। तो ध्यान देना आई की इनिशियल वैल्यू कितनी है अभी, जीरो। अरे फाइव तक चलेगा, आपने लिमिट फाइव दी है, एन हमने फाइव दिया है, ठीक है। आई अभी आपका पहली बार आई की वैल्यू जीरो है, जे की भी वैल्यू स्टार्टिंग जीरो है, क्योंकि रेंज जो है ना ये जीरो से लेके फाइव और ये, ये वाला कॉन्सेप्ट है, zero to five one by step, step one, ठीक है। तो ये जो मेरा लूप अब चलेगा इनर वाला, एन माइनस आई मतलब five minus zero minus one मतलब फोर तक चलेगा।
मतलब जे इक्वल टू ज़ीरो से लेके फोर तक, राइट? ज़ीरो से लेके फोर तक ही तो चलाना है। देखो आप, अब क्या बोला इसने, क्या my array of J, my array of J मतलब जे की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो। अरे जे अभी आपका ज़ीरो है ना बच्चे, तो क्या माई अरे ऑफ जे की value my array of J plus one से ग्रेटर है, मतलब क्या ये इससे ग्रेटर है? यस। अगर ग्रेटर है तो देखो स्वैपिंग एक बार समझो, माई अरे ऑफ जे की वैल्यू टेम्प में आ गई, तो टेम्प में क्या आया, thirteen. My array of J plus one मतलब फर्स्ट की value my array of J में आ गई, मतलब ये फाइव यहां पर आ गया। ठीक है, समझ में आ रहा है? और आपका टेम्प जो है वो my array of J plus one में आ गया, मतलब ये यहां आ गया। ठीक, ये पहला इनर लूप चल गया। इसके बाद इनर लूप फिर आगे बढ़ेगा। अभी तो इनर ही चलेगा आउटर के लिए, अभी आउटर नहीं चलेगा, इनर चल रहा है अभी जब तक पूरी कंडीशन खत्म नहीं होती है। अब जे की वैल्यू वन हो गई। अब जब जे की वैल्यू वन हुई, आई तो अभी भी जीरो ही है, तो अब लूप चलेगा वही फोर तक ही चलना है उसको। अरे आई तो जीरो पर है ना, फोर तक ही चलना है। अब ये देखो आप, अब ये किससे कंपेयर करेगा, वन को। सी this one, क्या my array of one my array of two से ग्रेटर है, क्या ये इससे ग्रेटर है? यस। फिर से स्वैपिंग होगी, स्वैपिंग हुई तो समझ में आ रहा है क्या हो रहा है, स्वैपिंग हुई तो सेवन यहां आ गया, फाइव यहां पर है और आपका थर्टीन यहां आ गया, ये जो थर्टीन है ये यहां आ गया। ठीक, फिर इसके बाद अगली बार फिर जे आगे बढ़ेगा, तो अब ये जे की वैल्यू कितनी होगी, टू। अरे समझ में आ रही है बात? अब ये कंपेयर करेगा, क्या ये एलिमेंट ए ऑफ टू वाला ए ऑफ थ्री से ग्रेटर है? नहीं है, नहीं है तो कोई स्वैपिंग नहीं होगी। बिना स्वैपिंग के जे की वैल्यू थ्री हो गई। फिर ये चेक करेगा क्या ए ऑफ थ्री इससे ग्रेटर है? यस, अगर है तो फिर स्वैपिंग होगी। स्वैपिंग हुई तो यहां पर आ जाएगा आपका फिफ्टीन और यहां पर आ जाएगा आपका नाइन, नाइन, राइट। अब जब जे आगे बढ़ेगा तो जे की वैल्यू हो जाएगी फोर और फोर पे लूप ही खत्म हो गया आपका। देखो, क्योंकि फोर तक ही चलना था उसको, जीरो टू फोर, फोर मतलब फिनिश। तो जब ये लूप कंप्लीट हुआ, जब ये लूप कंप्लीट हुआ तो आप देखो आपका सबसे लार्जेस्ट एलिमेंट अपनी पोजीशन पर आ चुका है। समझ में आया? अब इसके बाद प्रोग्राम फिर एक बार और देखो, आई को बढ़ाएगा, आई कर दिया वन। अब जे कहां तक चलेगा, जे जीरो से शुरू होगा, एन माइनस वन, एन की वैल्यू फाइव है, five minus one four, four minus one three. अब ये वाला जो लूप है इनर वाला, ये चलेगा थ्री तक, जीरो से थ्री, जीरो से थ्री ये चलेगा आपका inner loop. And see this one, जब ये जीरो से थ्री चलेगा तो फिर से शुरुआत से देखो आप, अरे समझ बच्चे, ये आपका अरे है। अब जे की वैल्यू जीरो है, क्या my array of zero one से ग्रेटर है? नहीं है, कुछ नहीं करेगा। वन टू से ग्रेटर है, फिर जे बढ़ेगा ना। अरे जे की वैल्यू वन से जीरो से ज़ीरो थी, ज़ीरो से वन हो गई, तो अब वन से कंपेयर करेगा, क्या ये इससे ग्रेटर है? नहीं है, कोई स्वैपिंग नहीं होगी, टू हो गई। कंडीशन अभी भी है थ्री तक चलेगा, क्या थ्री वाला फोर से, टू वाला थ्री से ग्रेटर है? Yes. Array of J, array of J plus one से ग्रेटर है? यस, ग्रेटर है, तो स्वैपिंग होगी। स्वैपिंग हुई तो यहां आ गया नाइन और यहां आ गया हमारा थर्टीन। अब जब जे बढ़ेगा थ्री तो लूप खत्म, तो देखो सेकंड एलिमेंट आ गया। इस तरीके से ये लूप कंटिन्यू चलते रहेगा। समझ में आ रहा है? अब की बार बचे हुए तीन के लिए चलाएगा, तो अब जे आई हो जाएगा टू, तो five minus two minus one मतलब लूप चलेगा टू टाइम केवल, और टू टाइम ही चलाना है जीरो वन टू के लिए, जीरो और वन के लिए। तो आप देखो ये स्वैपिंग, अब तो खैर स्वैपिंग होगी नहीं क्योंकि अरे आपका वैसे ही सॉर्ट हो चुका है, एलिमेंट ही ऐसे लिए हमने बाय डिफॉल्ट की वो सॉर्टिंग ही हो गई, ठीक। तो this is what bubble sort concept, कि ये Bubble Sort का प्रोग्राम है जिसको हम पाइथन में किस तरीके से एग्जीक्यूशन कर रहे हैं, और इमीडिएट हम इसके प्रैक्टिकल एग्जाम्पल को देख लेंगे तो कहीं कोई डाउट ना रहे। और आपको इसको तैयार करना है, समझो ये इंटरव्यू में अक्सर पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। तीन program, bubble sort, selection sort, insertion sort, तीन में से एक लिख लो आप मेरे से, वो पूछेंगे आपसे इंटरव्यू में एज अ बिगिनर। तो इसलिए इसको रेडी करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल then आप इसको प्रिपेयर करिए और वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और कमेंट जरूर करिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, bye bye.